सो फाइनली Moon Knight और ये सीरीज़ किसी भी मार्वल मूवी या सीरीज़ से बिल्कुल ही अलग है, सच में बिल्कुल अलग। सो हे गाइस, आप देख रहे हैं मूवी मैन हिंदी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मून नाइट का first episode, the golden fish problem. तो कहानी की शुरुआत में हम एक व्यक्ति को देखते हैं जो पानी पी के गिलास को तोड़ देता है और उसके चूरे को अपने सैंडल में पा के निकल चलता है और उसके बाद एक मार्वल स्टूडियो के लोगों को देखते हैं। और कहानी शिफ्ट होती है सीरीज के मेन कैरेक्टर स्टीव ग्रांट पे, तो कि इस वक्त ये देखते हैं कि वह अभी नींद से जागता है और ज़मीन पर रेत बिछी हुई है और दरवाजे पर टेप चिपकी हुई है ताकि उसे ये पता चले कि वह घर से बाहर तो नहीं गया। उसका डेली रूटीन है कि अपनी मछली को खाना देना, अपनी मम्मी से बात करना और तैयार होकर अपनी जॉब पर निकल जाना। इस वक्त स्टीव लंदन के एक Egyptian म्यूजियम में जॉब करता है। म्यूजियम में जाते ही उसे एक बच्ची मिलती है जिससे वो बात करने लगता है एंड लिटरली उनके कन्वर्जेशन में हिडन मीनिंग है। स्टीव उन्हें बताता है कि कैसे एशियन इजिप्शियन में डेड बॉडी में से ऑर्गन निकाल लेते थे एक्सेप्ट हार्ट को, जिससे कि वह अंडरवर्ल्ड में उसे जज किया जाए और यह जज एक मिट नाम की गोडेस करती है। और उतनी ही देर में उसकी सुपीरियर डोना की एंट्री होती है और वो उसे कहती है कि जिस काम के तू पैसे लेता है वो काम तो तू करता नहीं। या हमें पता चलता है कि स्टीव ग्रांट चॉकलेट कैंडी और शुगर कैंडी बेचता है। उतनी ही देर में एक लड़की आती है और उसे डेट के बारे में पूछती है कि क्या तुम्हें याद है कि फ्राइडे को हमारी डेट है। स्टीव हालांकि चौंक जाता है क्योंकि उसे डेट के बारे में कुछ नहीं पता, लेकिन वो जान के खुश होता है। फिर स्टीव अपना सारा काम खत्म करके एक स्ट्रीट आर्टिस्ट के पास जाकर बैठ जाता है और उसे अपने सारे दुखियारे सुनाता है। बताता है कि ऐसा लगता है कि मानो हजारों कदम चल रहा हूँ, रातों को सोने नहीं मिलता, पता नहीं पूरी बॉडी में थकान फील होती है, लेकिन अच्छी बात यह है कि डेट पर जा रहा हूँ। फिर स्टीव उसे पैसे देने के बाद वहाँ से निकल जाता है। फिर जब वो अपने घर पहुंचता है तो रात को ना सोने के लिए वो अपने फ़ोन में वॉइस ओवर लगा देता है, जिसमें बहुत से तरीके शामिल थे, जैसे कि बुक्स पढ़ना, रूबिक क्यूब सॉल्व करना और different kind of puzzle solve करना। लेकिन तब भी उसकी आँख लग जाती है और जब उसकी आँख खुलती है तो वो कहीं और ही अपना जबड़ा टूटा पाता है और हम व्यूअर्स उसे सेट करते टाइम अंशु को उसके पीछे देखते हैं, यानी कि माइथोलॉजी पावर देने वाले को उसके पीछे देखते हैं। इतनी ही देर में कुछ लोग उस पर गन चलाने लगते हैं और स्टीव अपनी जान बचाकर एक यूरोपियन कंट्री में पहुंच जाता है। जिस वक्त हमें वहीं पर वही व्यक्ति देखने को मिलता है जो कि हमें कहानी के स्टार्ट में देखने को मिला था। यह एक पूज्य पादरी के रूप में शहर की गलियों में घूम रहा था और लोग उसे देखकर पूजने लगे थे। तब वो आकर कहता है कि इस दुनिया को स्वर्ग बनाना है, यह स्वर्ग आप लोगों के साथ के बिना नहीं बन सकता, तो आओ मैं आपको परखता हूँ, देखता हूँ कि आज अमिट की शक्ति के अंश के साथ मैं कितने लोगों को इस तराजू से तोल सकता हूँ। और वहीं पर एक आदमी आ जाता है और वो उस अनजाने व्यक्ति के हाथ पर अपना हाथ रखता है। उसके हाथ पर एक मगरमच्छ की शेप का टैटू बना हुआ था जो हिलने लगता है और वो ग्रीन हो जाता है। उसके बाद वो उस आदमी से कहता है कि तुम एक नेक दिल आदमी हो। जिसके बाद एक औरत की बारी आती है। जब वह उसे हैरस कह के बुलाती है तो वो कहता है कि मुझे आर्थर बुलाओ। यहाँ पर उसका नाम पता चलता है कि उसका नाम आर्थर हैरो है।
जो कि उसे भी अपने तराजू में तोलता है, मगर इस वक्त अमिट की शक्ति हरे रंग की जगह लाल रंग दिखाती है। औरत कहती है कि मैंने तो जिंदगी में कोई गलत काम नहीं किया, मैं एक नेक दिल औरत हूँ। फिर आर्थर कहता है कि हो सकती हो तुम सही हो, लेकिन इस वक्त तुम इस जिंदगी के काबिल नहीं। देखते ही देखते वो औरत मरने की कगार पर पहुंच जाती है, उसकी सारी बॉडी वाइट हो जाती है और वो धीरे धीरे मर जाती है। ये सारा वाकया वहाँ खड़ा स्टीव देख रहा था और वो उन लोगों से बचने की कोशिश कर रहा था, मगर वो लोग तो आकर सीधा आर्थर से कंटेक्ट करते हैं और वो बताते हैं कि हम उस शख्स को ढूंढ नहीं पाए। तभी आर्थर अमिट के आगे झुकने के लिए कहता है और उसी वक्त स्टीव पकड़ा जाता है और वो उसे आगे बुलाते हैं और उसे कहते हैं कि मुझे स्कैरब दे दो। स्टीव अपनी पॉकेट में चेक करता है तो उसे एक छोटा सा गैजेट मिलता है, पर उसकी अंदर की आवाज़ आने लगती है और उसे कहती है कि ये स्कैरब उसे मत दो। जब बहुत सारे लोग उस पर हावी होने वाले होते हैं तो वो ब्लैकआउट हो जाता है और जब उसकी आंखें खुलती हैं तो वो लोगों को उसके सामने गिरा पड़ा देखता है।
यानी
कि यहाँ पर उसके मार्क की आइडेंटिटी उस पर हावी हो गई थी, जिसके बाद वो अपनी जान बचाने के लिए एक केक ट्रक में बैठ जाता है और उसे दूर तक भगाता है और गुंडे भी उसके पीछे करने लगते हैं। जैसे जैसे स्टीव खतरे में पड़ता है वैसे वैसे उसकी मार्क की आइडेंटिटी उस पर हावी हो जाती है, लेकिन थोड़ी देर बाद स्टीव सपने से जागता है और जानता है कि ये सब उसके दिमाग की उपज थी। लेकिन प्रॉब्लमेटिक बात ये थी कि जब वो अपनी मछली को चेक करता है तो उसका एक पंख नहीं था, लेकिन अब उसके दोनों पंख सही सलामत थे। इसलिए वो मछली की दुकान पर जाकर उससे बात करता है, लेकिन वो कहती है कि तुम ही तो ये मछली मुझसे लेकर गए थे। ये बात स्टीव को समझ नहीं लगती और वो सीधा घबरा कर डेट पर पहुंचता है, लेकिन वहां पर उसकी बंदी नहीं आती। जब वेटर से पूछता है कि आप यहाँ और रुक कर कितना वेट करेंगे तो स्टीव उसे आज का दिन पूछता है। तब वो उसे बताता है कि सर आज संडे है, जबकि स्टीव को यहाँ पर फ्राइडे को होना था। इसका मतलब ये था कि वह दो दिन कहाँ और कैसे निकल गए, इसके बारे में स्टीव को कोई खबर नहीं थी। थक हार कर स्टीव घर पर आता है, लेकिन उसे यहाँ पर कुछ अजीब लगता है, जैसे कि टेबल पर जमीन के खिसकने के निशान, साथ ही दीवार पर लकड़ी का टूटना। जब वो वहाँ पर चेक करता है तो उसे एक चाबी और एक मोबाइल मिलता है, जिस पर लायला नाम से बहुत से कॉल और ड्यू चैंप के भी कॉल थे। वहीं पर लायला का कॉल आ जाता है। तब स्टीव उसको पिक करता है और लायला उसे कहती है कि तुम कहाँ पर थे इतने टाइम से, मैं तुम्हें ढूंढ रही थी, मुझे लगा कि तुम मर गए। मार्क वहां पर स्टीव कहता है कि आपने मुझे मार्क क्यों बुलाया, और कॉल कट हो जाता है। उसके बाद घर में कुछ उसके बाद घर में कुछ अलग सी चीज दिखाई देती है और घबरा कर स्टीव घर से बाहर निकल जाता है और लिफ्ट में जाने की कोशिश करता है, मगर वहां पर वो आइडेंटिटी उसका पीछा करती है और फिर सीन शिफ्ट होता है। अगले दिन वो बस से अपनी जॉब पर जा रहा होता है, लेकिन उस वक्त भी खोंशु की आइडेंटिटी उसका पीछा नहीं छोड़ती, वह उसे दिखाई देती रहती है। फिर म्यूजियम में जाते ही उसकी मुलाकात अगेन आर्थर से होती है। वो वहां से भागने की कोशिश करता है, मगर वो मगर वो देखता है कि आर्थर हैरो के लोगों ने उसे चारों ओर से घेर लिया है। फिर वो आर्थर को परखता है, लेकिन वो आर्थर को सही से परख नहीं पाता और वो बोलता है कि तुम्हें खालिश है, यानी कि उसमें दो आइडेंटिटी पहले से शामिल हो चुकी है और, और स्टीवन वहां से भाग जाता है। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हम रात को देखते हैं।
उस
उसके बाद स्टीवन अपनी रात को ड्यूटी खत्म करके म्यूजियम से निकल रहा होता है, तभी उसे वहां से कुछ आवाजें सुनाई देती हैं, तो वो उन आवाजों को देखने जाता है। तभी एक माइथोलॉजिकल क्रीचर उसके पीछे आता है जो उसकी जान लेना चाहता है। स्टीवन वहां से घबराकर भागता है और वो डर के एक वॉशरूम में जाकर छुप जाता है। वो बहुत घबराया हुआ होता है। तभी उसकी मार्क की आइडेंटिटी डायरेक्ट उससे पहली बार बात करती है, तो वो उससे कहता है, मार्क स्टीव को अपने कंट्रोल में ले लेता है और हम देखते हैं पहली बार मून नाइट को, और वो उस क्रिएचर को पीट पीट देता है। The episode is end. So hey guys, और ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन को प्रेस करके जरूर जाना और एक प्यारा सा कमेंट करना, एक मोटिवेशन मिलती है। थैंक्स।